नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे पितृपक्ष के बारे में कि shradh ke niyam क्या हैं, पितरों से पशु पक्षियों का क्या संबंध है, पंचबलि कर्म क्या होता है और श्राद्ध के दिनों में क्या खाएं और क्या खाने से बचना चाहिए। पितृपक्ष में जरूर करें ये काम। इन सभी जानकारी के लिए इस वीडियो के साथ बने रहें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस समय पितृपक्ष चल रहे हैं। इस बार श्राद्ध पक्ष 13 सितंबर से शुरू होकर 28 सितंबर दिन शनिवार तक चलेंगे। इन दिनों में पितरों के श्राद्ध कर्म किए जाते हैं। अगर कोई व्यक्ति श्राद्ध नहीं कर पा रहा है तो उसे किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को खाना खिलाना चाहिए, धन और अनाज का दान करना चाहिए। दोस्तों, पितृपक्ष के दौरान हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। पितृपक्ष में व्यक्ति की मृत्यु तिथि के अनुसार श्राद्ध कर्म करना चाहिए। यदि किसी को मृत्यु तिथि याद नहीं है तो वो sarvapitri amavasya के दिन भी श्राद्ध कर्म कर सकते हैं। इन दिनों में बहती नदी में दूध, जौ, चावल, काले तिल और गंगा जल डालकर तर्पण करने की परंपरा है। पितरों के लिए पितृपक्ष में पिंड दान किया जाता है। पिंड पके हुए चावल, दूध और काले तिल को मिलाकर बनाए जाते हैं। इन पिंडों को शरीर का प्रतीक माना गया है। जो लोग पिंडदान या श्राद्ध नहीं कर पाते हैं तो उन्हें किसी ब्राह्मण या गरीब व्यक्ति को धन और अनाज का दान अवश्य करना चाहिए। यदि श्राद्ध नहीं कर पा रहे हैं तो किसी नदी में काले तिल डालकर तर्पण करें। पितरों का ध्यान करें। स्नान के बाद कम से कम एक मुट्ठी काले तिल का दान करें। पितरों की याद में गौशाला में दान करें। गाय को हरा चारा खिलाएं। रोज सुबह जल्दी उठें और स्नान के बाद सूर्य को जल चढ़ाएं। रोजाना पीपल पर भी जल चढ़ाना चाहिए। दोस्तों, अब हम बात करेंगे पितरों से पशु पक्षियों का क्या संबंध है और पंचबलि कर्म क्या है। ऐसा माना जाता है कि पितृपक्ष में हमारे पितर धरती पर आकर हमें आशीर्वाद देते हैं और श्राद्ध के दिनों में जीव के रूप में ही पितृ धरती पर आते हैं और अपने वंशजों को आशीर्वाद देकर कृपा करते हैं। इसलिए पितृपक्ष में पशु पक्षी की सेवा करना बहुत जरूरी है। इनके लिए भी आहार का एक अंश निकाला जाता है, तभी श्राद्ध कर्म को पूर्ण माना जाता है। श्राद्ध करते समय पितरों को अर्पित करने वाले भोजन के 5 अंश निकाले जाते हैं। गाय, कुत्ता, चींटी, कौवा और देवताओं के लिए इन 5 अंशों का अर्पण करने को ही पंचबलि कर्म कहा जाता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे आपको पितृपक्ष के दौरान क्या खाना है और क्या नहीं खाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस वक्त तामसी भोजन से बचना चाहिए। इस दौरान गाय का दूध पीने से दूर रहना चाहिए। एक गाय जिसने हाल में ही बच्चे को जन्म दिया है, उसके दूध से विशेष रूप से बचना चाहिए। इस दौरान ताज़ा भोजन ही करना चाहिए। इस दौरान ताज़ा भोजन खाना पूर्वजों की आत्मा को खिलाना है, इसलिए इस दौरान बासी भोजन से दूर रहें। व्यक्ति को अधिक समय तक फ्रिज में रखे भोजन से भी दूर रहना चाहिए। श्राद्ध में खीर का विशेष महत्व है। ध्यान रहे, इसमें उपयोग किया जाने वाला दूध केवल गाय का ही होना चाहिए। इस दिन खाने में उजले नमक की जगह सेंधा नमक का प्रयोग करना चाहिए। श्राद्ध के वक्त खाना बनाने वाले का मुंह पूर्व की ओर होना चाहिए। दोस्तों, श्राद्ध के दिनों में आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए ताकि आप पर पितरों की कृपा बनी रहे। दक्षिण दिशा में एक लोटे जल में काले तिल या काली दाल डालकर पितरों के नाम चढ़ाएं और जल चढ़ाते समय मुंह दक्षिण दिशा की तरफ होना चाहिए। ऐसा करने से पितरों की कृपा आपको जरूर मिलेगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।